जेल का नाम सामने आते ही हर कोई यही सोचता है कि काल कोठरी होगी, लेकिन आपने जो वीडियोस देखी उसे देखकर तो ऐसा ही लगता है कि बदमाश यहाँ भी अय्याशी ही कर रहे हैं। tihar jail जो खतरनाक जेलों में से एक मानी जाती है, लेकिन ये जेल नहीं अय्याशी का अड्डा बन चुकी है। कैदी यहाँ फुल मस्ती करते हैं, किसी का जन्मदिन हो तो जमकर पार्टी करते हैं। इसमें इनके पास लजीज खाना और साथ में दारू की भी व्यवस्था रहती है। वहीं कुछ कैदी ऐसे भी हैं जो जेल में होटल का आनंद उठा रहे हैं, जिसके वीडियो आए दिन सोशल मीडिया पर वायरल होते रहते हैं। ये बदमाश भले ही जेल में बंद है, लेकिन फिर भी वहां से वीडियो बना के धमकी देते हैं या फिर फोन कर रंगदारी मांगते हैं। इनके पास जेल में मोबाइल रहना तो आम बात हो गई है और जेल से बैठकर ही आराम से ये अपनी गैंग ऑपरेट कर रहे हैं। जेल में जाने के बाद इन गैंगस्टर की गैंग खत्म हो जानी चाहिए थी, लेकिन ना तो इनकी गैंग खत्म हुई और ना ही जेल में बैठे इन गैंगस्टर की धमक कम हुई है। एक बार जब जेल में बंद इन गैंगस्टर के पास मोबाइल फोन पहुंच जाता है तो ना सिर्फ ये आराम से अपना गैंग चलाते हैं, बल्कि जेल के अंदर सामान्य कैदियों के सामने अपनी पहुंच दिखाते हैं। अगर कोई कैदी बढ़िया डील डाल दिखाता है तो ये उसकी जमानत भी करवाने में मदद करते हैं और जब वो बाहर निकलता है तो इनके लिए काम करने लगता है। उसे इस बात का भी डर नहीं होता कि अगर वो कभी जेल गया तो उसे किसी से डरने की ज़रूरत है। तिहाड़ की अलग-अलग जेलों में कई बड़े और नामी गैंगस्टर बंद हैं। मसलन इनमें से लॉरेंस बिश्नोई तिहाड़ की जेल नंबर आठ में था, संपत नेहरा tihar jail की पाँच नंबर जेल में है, जबकि काला जठेड़ी और काला राणा स्पेशल सेल की कस्टडी में, तो हाशिम बाबा मंडोली जेल में है, जबकि गोल्डी बरार अभी फरार है और आशंका है कि वो कनाडा में छिपा बैठा है। ये सभी एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं। वहीं neeraj bawana और tillu tajpuriya दोनों tihar jail में बंद हैं। बाहर कोई भी गैंग वॉर हुई हो तो जेल से ही ये कैदी सोशल मीडिया की मदद से एक दूसरे को धमकी दे देते हैं और गैंग वॉर करने का ऐलान कर देते हैं।